परव शिप पूजन के लिए विशेश होता है और यदि आप इस दिन कुछ विशेश उपाय जमाते हैं तो आपके जीवन में सदेव खुशाली बनी रहेगी और सम्रिद्दी भी आएगी महा शिवरात्री का वर्त भक्तों के लिए कुछ खास होता है और इस दिन लोग शिव की भक्ती में पूरी तरह से लीन रहते हैं शिव से जुड़ने के लिए माशिवरात्री सबसे अच्छा दिन होता है अगर आप किसी मनोकामना के साथ वरत उप्वास या पूजन करते हैं तो आपकी सबी मनोकामनाई की पूर्ती होती है इस दिन चार पहर में पूजन किया जाता है और जो भक्त शुब भलदाई मना भक्तों के लिए इस दिन यदि आप अपनी राशी के अनुसार शिव जी का पूजन करते हैं और कुछ विशेश रंग के कपड़े पहनते हैं तो पूजा का पूण फल मिलता है आईए मैं बताती हूँ कि किस रंग के कपड़े पहनने चाहिए और पूजन कैसे करना पूजन करते हैं तो आपकी सभी मनों कामना पूण होंगी और नोकरी के साथ वैपार में भी इसका लाब मिलेगा विशेव राशी आपकी राशी के लिए शिव रातिरी का पर कुछ अच्छी खबर लेकर आ रहा है आपको इस दिन कुछ विशेश रंग के कपड़ों में श शिव जी की किर्पा प्राप्त करें इस दिन यदि आप खर के भड़े बुजरुगों की सेवा करेंगे तो आपको लाब मिलेगा मित राशी आपकी राशी के लिए शिव रातिरी का पर शुब संकेत देरा है अगर आपको काफी लंबे समय से कुछ समस्या हो रही है तो आने में मदद मिलेगी इस दिन आपके लिए सबसे शुब रंग सफेद और लाल है यदि आप इन रंगों के कपड़े महारण शिव रात्री के दिन पहनती है और पूजन करती है तो आपके जीवन में सनस्या दूर होंगी करक राशी आपकी राशी के लिए मा शिव रात्री कपर पूजा पाड में सलंगन होने का समय है आप इस दिन भगवान शिव को जल और अच्चा दूज अर्पित करें जिससे खुशाली बनी रहेगी यदि आप जीवन साथी की तलाश में है तो आपकी जल्दी शादी के य अच्छा समय है आप महा शिव रात्री के दिन भरम मूरत में यदि शी पूजन करेंगे तो विशेश लाब मिलेगा यदि आप इस दिन लाल रंग के कपड़ों में पूजन करते हैं तो आपके लिए अतियंत फल्दाई होगा कन्या राशी आपके लिए ये पर्व खुशा करके ही पूजन करना शुब होता है इस दिन आप बैंगनी पीले और ग्रे रंगे कपड़ों में पूजन करें तो आपके लिए शुब लाब धायक होगा यदि आपकी कोई मनोकामना है तो आप इनी रंग के कपड़ों में शिव लिंग को जल अर्पित करें और उनका करें यदि आप घर में रूद्रा विशेक कर रहे हैं तो इने रंगों के कपड़े पहन कर पूजन करें धनु राशी धनु राशी के लोगों को जीवन में सफलता मिल सकती है और उनके सभी मनुरत पूरे होंगे आपकी जीवन में कुछ सकारात्मक बदलाव होंगे अकर आ कि निर्ने लेंगे उनमें सफलता मिलेगी यदि आप वेपसाय में जूड़े हैं तो आपको कुछ लाब मिलेंगे शिवलिंग को कच्चा दूद चड़ाएं और उनका अभिशेक करें यदि आप लाल रंग या सफित रंग के कपड़ों में शिव पूजन करती हैं तो यति लाबी और सफित रंग के कपड़े पहनने की सला दी जाती है यदि आप इन रंगों के कपड़ों में शिव पूजन करती हैं तो आपके जीवन में खुशाली बनी रहेगी यदि आप माशिव रातर के दिन इस विशेश रंगों के वस्तर पहनेंगी तो आपके जीवन में स देव समरद्धी रहेगी, दोस्तों यह वीडियो हें तक थी मुझे अमीद आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई हो तो प्रीज लाइक से सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समझ समय पर आपको मिलती रहे, मिलती हूं अगली वीडियो में, थैंक झाल क्यों आपक्यों आपक्यों